हेलो फ्रेंड एनो की किचन में आपका स्वागत है तो आज हम करेले की सब्जी की बहुत मज़ेदार रेश्पी लेकी आई हूँ जो करेले की सब्जी देखते ही मूँ बनाने लगते हैं और बच्चे तो इसे बिल्कुल नहीं पसंद करते हैं पर आप एक वार इस तरीकी से देखिए बिल्कुल कर वेने लगेगी बच्चों या बड़े सभी तो इसे मांग मांग के खाएंगे क्योंकि मैं इसे एक खास तरीके से बनाई हूं जो आपको बहुत ही पसंद आएगा तो एक वार इस तरीके से आप करेले के सब्जी बना के जरूर देखें मेरे वीडिय तो आप छोटे या बड़े साज के कोई भी करेले ले सकते हैं तो इसे मैं कट करूंगी तो चाको से इसे आगे पिछे का भाग कट कर दे तो देखिए इसे हम आगे पिछे का भाग कट कर दिये हैं तो इसे मैं आप कट करूंगी तो इसे हम गोल-गोल सेप में इसे कट कर ल तो करेले में थुरा ज़्यादा ही नमक देना चाहिए क्योंकि इससे करवापन दोल होता है अधे निंबो को गाटके लिए हैं आप राष्णिचोर के डाल देंगे निंबो करास देने से करेले का करवापन पूरा दूर हो जाता है तो आप एक वारिस तरीके से करेले की सब्स बना के ज़रूर देख्येगा तो सब्सक्राइब कर सबस्द्रिप्र सब्सक्राइब तilकर प्लाइब कर देने तरां साइब कर्णा कीजिएगा तो करेले दूर हो जाए तो पंदंद मिनट के बाद हम हम इसए कर लेंगे तो 15 पूरे हो गयै है तो हम ढकन भाटा देते हैं तो ढकन अटा आकर के सब एक वार हम क्रेले को अच्छ! से मिस कर लेंगे तो देखिखे हम चमा से मिस कर लिए हैं टो क्रेले वें आप लिए करेले को बिने साइद कर देंगे और सब बनाना शुरू करते हैं तो घैसण करके कराही गरम कर लिए हैं इसमें हम थिन बरें चमस кни डालेंगे करेला की सब्जी भेञाने में सर्षकाउल ही डालेज़् साफकाईल देंगे काव रहा जाया हम अंगे pronounce record the agreed सब्सक्राइब इसे हम उतनी त्षी नहीं लगाए देख सकते हैं तो देखिए करेला को हम टोटल आठ मिनट तक भून लिये थो तो देखिए करेला हमारा बिलकूर अच्छे से भून गया है देख सकते हैं तो करेला को जितने अच्छे से भूनिये गए सबजी हमारे उतनी ही टेस्टी बनेगी तो इसे हम टोटल भूनने में आठ मिनट का टा तो मैं आपर सर्श्यों देर रही हूं तो जो चाथ में मैं आधी छोटी सब्स, टुस्तु नाकश रख़ुकर सब्स बने को लिए संप्णा कारेले का सब्स पर लिए इस चक नारब पीयाड गत, लामपाईंगे खाल सब्स, विन दोब 1-2 मेदूर, बहुट को लोगे करता हो दोघ ह tiene Sílcarन कर देना चाहिए कियोंकि इस में मृठास होती है और करे लेंकि सब्जी क्यों कर्वा Влад करता है तो इसमें थोड़ा ज्यादब प्याज को भी हम थोड़ा साप्थ ऊंदे पका लेंगे और यादा तो ज्यादा नहीं पका है इतना ही पकाना है nesse लेहां यसन को धाले लिए양े सावता हिए नहीं करौनोंगे छो कड़ी मिसिले न करलाऊ सिर न कि धबक़ना हिए का लैडी कर लेंगे तो लुफ लेंगे मैं इसे इस dif consider रिपाता हैं देख सकते हैं तो ये भी अच्छे से भून गे है तो इसमें मैं जो करेले फ्राइ करके रखे थे तो इसमें मैं करेले डाल दूंगी तो करेला इसमें डाल दे और इसे अच्छे से मिस कर ले तो इसे अच्छे से मिस कर लोंगी तो इसे मिस कर ले और गैस का फिले मेडियम कर ताकि प्याजय करेलिया आपस मैं talkin से अच् yardım कर लेंगे तो देखके से हैं अग्छार पॉर्डटी था मिन एक चोटी चमज करेलिया क्वड्ड़ का मिर्च पॉड़्ड्र आले अगर आपके पास आम चुरका पॉर्डर नहीं है तो आमके जो मसाले होते हैं वह भी ले सकते हैं तो उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है और नमक डाल दे स्वाधन उसर नमक पहले भी दिये थे तो नमक का धियान रखे और नमक इसमें दे दिया वह इस सभी मसाले को की देखिए मसाला देिखिए हम सभी को अच्छे से मिस कर लें हां गैस का फिलीम लोडख沒गे ताकि मसाला हम आज जले नहीं है सभी को हम में एक से दो मिर्त दूआर ये वी रट आपक सके और मसालम मसाला हमुआ च्छे से थ्अ नहीं है बहुतके नेनीन ऍभी कुर मष़त सब्सेटान छोड़ा मिंसों सब्सेटान बाएं सब्सेटान कर दो यह जोने को सब्सेटान करते कितना पाता होगा सब्सेटान बन चसानाै तब ग्यास का फ्लेम आफ कर देंगे और ठंडा होने को बाद इसे हम शौर्प कर लेंगे तो आप सब्जी को हम शौर्प कर लेते हैं तो देखिए हमारी शूपर टेस्टी बिना करवाहट बाली करे लेकी सब्जी बनके रेडी हो गई है आप इसे रोटी चावल दाल पराठ पसंद सखाएंगे क्योंकि यह बिल्कुल भी करवी ने लगती है तो आप एक वार इस तरीके से करे लेकी सब्जी बना के जरूर खिलाए एक वार जरू ट्राइ करें मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करें ऐसी हमारे चैनल पर बने रहें मैं अप लोग के लिए न्यू न्यू रेश्पी लेक क्या दिरूंगे थैंक यू फूर वाचिंग फरन मेरी वीडियो कैसी लगे कॉमेंट करके जरूर बशाए